हेलो फ्रेंड्स मेरे चानल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ तुराई की सबजी बहुत ही सिंपल है इसे बनाना और इस सबजी बहुत ही टेस्टी बनता है इस सबजी को आप रोटी, राई, चपाती किसी के साथ भी खा सकते हो तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना तुराई की सबजी को बनाने के लिए मैंने याँ पे लिया है आदा किलो तुराई, तुराई को मैंने क्लेन करके और कट करके लिया है ग्यास के उपर पैयान रखा है मैंने इसमें डालेंगे चार टेबल स्पून तेल, तेल गरम होते हैं इसमें डालेंगे हाप टेबल स्पून जीरा, हाप टेबल स्पून सरसों की दाने, चार हरी मिर्च को मैंने पहले से कट कर के लिए उसे भी डाल देती हूँ, वन टेबल स्पून अधरक और लेसोन का पेश्ट ये कटा हुआ प्याज कड़ी पत्ते अब हम इसमें डालेंगे तुराई इन सब को एक बार मिक्स कर लेना है अब हम इसमें याड करेंगे 1.5 टेबल स्पून हल्दी 1 टेबल स्पून सॉल्ट 1 टेबल स्पून लालमिस पॉड़ इसमें डालेंगे आदा गलास पानी 5-6 मिनट के लिए इसे डखकर पकाएंगे 5-6 मिनट होने के बाद हमें उपर का डखकर निकाल देना है सबजी को और टेश्टी बनाने के लिए मैंने इसमें डाला है बूने हुए मुमफली का पाउडर तुराई के सबजी बन का रड़ी है आपको रेसिपी अच्छा लगा तो फ्रेंड्स और फैमली में ज़रू शेयर करें मिलते हैं एक न्यू अमेजिंग रेसिपी के साथ मिले के सबस्टा देश्टी बनाने का रेसिपी की रेसिता है लाओर